नमस्कार, मैं Daksha Savaliya, SSKNDS centre Nashik से। आज के टाइम में फास्ट फूड के बिना जीवन युवा पीढ़ी है वो सोच ही नहीं सकती। और युवा पीढ़ी के साथ साथ अब जो बड़े उम्र के लोग हैं उनको भी थोड़ी सी आदत लग गई है, क्योंकि घर में भी बार बार बनती रहती है। तो हम आपको वैसी रेसिपी खिलाए, वैसी वैरायटी सिखाए जो फास्ट फूड को टक्कर दे। तो आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट्स करना बिल्कुल नहीं भूले। और हाँ, हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, ताकि आपको ऐसे अच्छे अच्छे वीडियो जैसे ही आए यूट्यूब के ऊपर आपको तुरंत मिल जाए। और हाँ, हम आज बनाने वाले हैं कि वेजिटेबल सैंडविच। वेजिटेबल सैंडविच के बोला ना तो आपको लगता होगा कि ये रोड सैंडविच है, जो कच्ची सैंडविच बोली जाती है, लेकिन उसमें तो पाव आता है, ब्रेड आता है। बिना ब्रेड के सैंडविच हम सोच ही नहीं सकते। और ब्रेड के बिना हम क्यों नहीं सोच सकते? ब्रेड में ऐसा कौन सा टेस्ट होता है जो हमें टेस्टी लगता है? सैंडविच में टेस्ट तो वेजिटेबल्स का आता है, मसाले का आता है, तो हम ब्रेड को क्यों नहीं छोड़ पाते हैं? तो आज का जो रेसिपी है ना वो एकदम healthy और टेस्टी होने वाला है, क्योंकि हम बिना ब्रेड के हम वेजिटेबल सैंडविच आपको ऐसे सिखाएंगे कि आप जो सैंडविच बाजार में मिलते हैं ना वो खाना भूल जाएंगे। तो आइए अब हम बनाते हैं वेजिटेबल सैंडविच। हम healthy सैंडविच बनाने के लिए स्प्राउट का स्टफिंग तैयार करने वाले हैं। उनके लिए लिया है मैंने एक वाटी स्प्राउट मठ। इसमें मैंने थोड़ा सा मल्टी वाला है वो स्प्राउट है वो थोड़ा ऐड कर रही हूँ। आपको ये ऑप्शनल है, आपको पसंद है तो मल्टी भी कर सकते हैं और मल्टी पसंद नहीं है तो आप सिंगल भी कर सकते हैं। इसमें टेस्ट के लिए मैं आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ, चुटकी भर काली मिर्च पाउडर, चुटकी भर काला नमक, थोड़ा सा आधा चम्मच धनिया जीरा पाउडर और अदरक की पेस्ट आधा चम्मच, आधी मिर्ची तीखी वाली मैं डाल रही हूँ। आपको तीखा नहीं खाना है तो ऑप्शनल रख सकते हैं आप। और नींबू थोड़ा सा टेस्ट अच्छा आए उभर के, इसके लिए मैं डाल रही हूँ 10-15 बूंदे। अभी इनको हम क्रश करेंगे। इनको एकदम पेस्ट नहीं करना है, थोड़ा सा ऐसे ही थोड़ा साबुत रहे वैसा ही करना है। जैसा हमें चाहिए था वैसा रेडी हो चुका है। देखिए ऐसा करना था। इनको अभी हम एक वाटी में निकाल लेते हैं।
वेजिटेबल सैंडविच बनाने के लिए हमने पहले 3 स्लाइस अलग अलग कर लिए, एक टमाटर की, प्याज की और ककड़ी की। उनके स्टफिंग के लिए हमने स्प्राउट का जैसे बना बताया आगे वीडियो में, वैसे स्टफिंग तैयार कर लिया है। उसमें मायोनीज हमें इसमें यूज़ नहीं करना है, हमें वो जो प्राकृतिक है वही यूज़ करना है, इसलिए हमने बनाया है काजू का पेस्ट जो भिगो दिए थे और पेस्ट कर लिया उसको। 1 घंटा भिगो दीजिए उसको पहले। ये है गाजर का कद्दूकस, हरा धनिया सजाने के लिए, पेपरिका, ये भी मिर्ची का ही रहता है, इसको खाने में वैसे कोई दिक्कत है नहीं। ये है ओरेगानो, जो किन चीज से बनता है अगर आपको पता है तो हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं, मुझे तो पता है, मैं अगले वीडियो में आपको बताऊंगी। ये 3 चटनियां हैं, ये दोनों है रेड चटनी, ये मीठी चटनी है, ये चटपटी है और ग्रीन चटनी है। ये तीनों चटनियां के वीडियो हमारे आगे यूट्यूब चैनल के ऊपर दिए गए हैं, अगर आपको उसको देखना है तो जा करके देखिए और अपने घर पे आप ट्राई एक बार जरूर कीजिए और कैसे बने हैं आप कमेंट्स में जरूर बताइएगा। अभी हम सैंडविच बनाना शुरू करते हैं। तो पहले हम टमाटर के स्लाइस लेंगे, उनके ऊपर हम काजू का जो पेस्ट बनाया है वो लगा देंगे। ये खाने में क्रीमी लगेगा, देखने से ही पता चलता है। तो हमें मायोनीज यूज नहीं करना है क्योंकि वो health के लिए अच्छा नहीं है, सबको पता है। तो हमें इसमें घर से ही सब चीजें बनी है और घर की ही सब चीजें यूज की हुई है। इसके ऊपर हम स्टफिंग रख देंगे। स्टफिंग टेस्ट में भी बहुत अच्छा बना है क्योंकि अदरक मिर्ची हमने यूज़ की हुई है, काला नमक डाला है, नमक डाला है, तो इसका टेस्ट भी, नींबू डाला है तो एकदम मस्त आया है। आपको भी जो भी स्प्राउट लेना है, मूंग भी लेना है तो मूंग भी ले सकते हैं। आपको जो भी स्प्राउट पसंद है उसका स्टफिंग आप बना सकते हैं। इनके ऊपर हम पेपरिका लगा देंगे हल्का सा। अगर आपको तीखा बहुत पसंद नहीं है तो आप इनको यूज़ मत कीजिए, अगर थोड़ा सा तीखा पसंद है तो आप इनका यूज़ कर सकते हैं। ओरेगानो हम थोड़ा सा रख देंगे ताकि इनका टेस्ट और बढ़ जाए, इनका फ्लेवर भी अच्छा आ जाए। इनके ऊपर हम रखेंगे प्याज की स्लाइस, थोड़ा सा प्रेस कर देंगे ताकि वो अच्छे से सेट हो जाए।
इसके ऊपर हमें लगानी है रेड चटनी, जो मीठी चटनी है। एक खजूर की बनी है। यूट्यूब के ऊपर जैसे मैंने बताया हमारे वीडियो दिया गया है, आप जा कर के देख सकते हैं और ट्राई कर सकते हैं। इसमें हमें खट्टा मीठा तीखा एकदम मस्त टेस्ट बनाना है। थोड़ी सी इनके ऊपर हम हल्की सी हरी चटनी भी रख देंगे। इसके ऊपर हमने गाजर का जो कद्दूकस किया है वो थोड़ा सा फैला देंगे। ये गाजर का एकदम कद्दूकस किया हुआ है हमने। इसमें बहुत सारे वेजिटेबल्स भी हम खा पाएंगे और टेस्ट के साथ भी हम आनंद ले पाएंगे इसका। इसके ऊपर हम रखेंगे ककड़ी। ककड़ी के ऊपर हम एक बार और चटनी लगाएंगे। ये टमाटर की चटनी है, ये चटपटी है, खाने में टेस्टी है, इससे भी टेस्ट बहुत अच्छा बढ़ेगा। इसको आप एक बार खा करके देखिए, एकदम मस्त होने वाला है। देख करके आपको खाने का मन करता होगा। इसके ऊपर थोड़ा सा हम हरा धनिया रखेंगे। हरा धनिया का टेस्ट कच्चा होता ना तो बहुत अच्छा आता है। इसके ऊपर फिर से एक बार हम पेपरिका थोड़ा सा डालेंगे। दिख रहे हैं ना, एकदम लुक वाइज मस्त, देख करके ही खाने का मन करे। ओरेगानो हल्का सा टेस्ट के अनुसार डालना है। अभी उनके ऊपर हमें एक बार और टमाटर की स्लाइस रख करके उसको कवर कर लेना है। थोड़ा प्रेस कर देंगे ताकि वो अच्छे से सेट हो जाए। अभी ये सैंडविच रेडी होती है, थोड़ा सा इसको सजा लेंगे। बहुत टेस्टी होने वाली है।
सैंडविच हमारी अभी रेडी हो चुकी है। लुक वाइज देखिए कितनी मस्त बनी है, देख करके खाने का मन कर रहा है ना। अगर सैंडविच का स्वाद आपको और बढ़ाना है तो इसमें आप थोड़ा सा ऊपर से जूस मसाला छिड़क करके इसका टेस्ट और आप बढ़ा सकते हैं और इसको चटनी के साथ आप मजे लेकर के खा सकते हैं। घर पर अगर आपके घर पर कोई मेहमान 2-3 घंटे के लिए आ रहे हैं और आपको नाश्ता रेडी करना है तो नाश्ते में भी आप सैंडविच को उसको परोस सकते हैं। बच्चे को अगर कुछ नया खाने का मन कर रहा है और आपको उनको healthy देना है, उसकी health नहीं बिगड़े वैसा आपको उनकी डिश में परोसना है, तो सैंडविच उनको दीजिए, वो बड़े आनंद से खाएंगे और एक बार भी इनकार नहीं करेंगे और बार बार मांगेंगे, वो आपके पास बार बार खाने की डिमांड करेंगे। ऐसा टेस्टी और healthy ये सैंडविच बना है। और आपको ये रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी हो तो आपको इसमें कमेंट्स कीजिए कि आपको ये रेसिपी कैसा लगा और आपको ऐसी रेसिपी और कौन सी चाहिए वो हमें ज़रूर बताइए। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। और आप हमें वीडियो तो देखते हैं लेकिन कमेंट्स नहीं करते ना, तो हमें कंफ्यूजन होता है कि आपको कैसा लगा होगा, पसंद आया कि नहीं आया, क्योंकि 8-10 लोग ही कमेंट्स करके बताते हैं कि आप उनको कैसा लगा है। तो आप देखते तो बहुत सारे लोग हैं लेकिन आप उसकी प्रक्रिया नहीं देते ना, तो हमें थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा है। तो प्लीज़ हमारे वीडियो अगर आप देख रहे हैं और आपको सच में अच्छा लग रहा है तो इसमें हमें आप प्रक्रिया जरूर दीजिए और आपको कैसा लगा वो हमें जरूर बताइए। और अपने रिश्तेदारों को भी ये वीडियो आप भेजिए तो उनको भी healthy और टेस्टी रेसिपी खाने का मौका मिले और आप उनके घर जाए ना तो आपको भी ऐसी तैयार रेसिपी खाने को मिले, वैसा आप वातावरण एक तैयार कर सकते हैं। आप खुद भी ये रेसिपी बना करके खाइए और अन्य लोगों को भी खिलाइए। हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं जल्दी ऐसे ही अगली वीडियो लेकर के आपके साथ। Bye bye.